नमस्कार दोस्तों, Digi Seva चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, किताबें लिखना बहुत ही मुश्किल काम है और उससे भी मुश्किल काम है उसे लोगों तक पहुंचाना, यानी कि पब्लिश करवाना। आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि कैसे हम अपनी बुक को पब्लिश कर सकते हैं, वो भी बिना किसी कॉस्ट के घर बैठे, जिसमें आपको लगभग सेवेंटी परसेंट रॉयल्टी मिलेगी जो कि सीधे आपके अकाउंट पे आएगी। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ अपने बुक्स के टाइटल दिखाऊंगा। आप अमेज़न डॉट कॉम पे देख सकते हैं, मेरा नाम M O S D Farooq type करके आप, ये मेरे टाइटल हैं जो मेरे द्वारा पब्लिश कराए गए हैं। इसी तरह आप भी अपने बुक्स को पब्लिश कर सकते हैं। इस पोर्टल के माध्यम से आप अपनी सॉफ्ट कॉपी और hard copy means paper back दोनों ही सेल कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको K D P dot Amazon dot com पर I D create करनी होगी। यदि आपके पास अमेज़ॉन की लॉगिन आईडी पहले से ही है तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ साइन अप का ऑप्शन से आप आईडी क्रिएट कर सकते हैं। अकाउंट वाले पेज में आथर एंड पब्लिशर इंफॉर्मेशन में हमें अपनी डिटेल व एड्रेस फिल करना है, ताकि अगर रॉयल्टी का पेमेंट चेक द्वारा आएगा तो आपके अकाउंट में एड्रेस पर आ जाएगा। साथ ही पेमेंट एंड बैंकिंग में हमें अपनी बैंकिंग डिटेल फिल करनी है। बुक सेल्फ वाले सेक्शन में हम अपनी वो सारी बुक्स देख सकते हैं जो पब्लिश्ड हैं, जो लाइव स्टेटस में है, और यहाँ से हम अपनी बुक को रिमूव भी कर सकते हैं या ब्लॉक भी कर सकते हैं। क्रिएट अ न्यू टाइटल से हम अपनी बुक को इस ऑप्शन के द्वारा न्यू बुक अपलोड कर सकते हैं। यहाँ ध्यान रखना होगा कि हमारी बुक पीडीएफ फाइल में हो, और हमें बुक अपलोड करने के लिए बुक कंटेंट, बुक का कवर पेज, डिस्क्रिप्शन, कीवर्ड और यदि I S B N number है तो ये सारी चीज़ें हमें तैयार रखनी होगी। इस प्लस साइन पे क्लिक करने के बाद एक फॉर्म ओपन होगा जिसमें हम अपनी बुक जो हमें अपलोड करनी है उसकी लैंग्वेज, उसका title, subtitle, series, author information, description, keyword, जो भी सारी डिटेल है हम उसे फिल कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन में हमें बुक की पीडीएफ फाइल अपलोड करनी होगी और बुक का कवर है तो बुक का कवर अपलोड करना होगा यदि हमने खुद डिज़ाइन किया है। नहीं, इसमें ऑप्शन है कि आप बुक का कवर डिज़ाइन कर सकते हैं। उसके बाद बुक की प्राइसिंग इंफॉर्मेशन, किस प्राइस पे हम बुक को सेल करना चाहते हैं, ये सारी डिटेल हम फिल कर देंगे।
इसके रिपोर्ट वाले सेक्शन में हम बुक की सेलिंग इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं कि हमारे बुक की selling day wise otherwise month wise कितनी हुई, हमारा कौन सा टाइटल का कितना सेल हुआ है और साथ ही नीचे कितनी रॉयल्टी अर्न हो चुकी है, हमें मंथ वाइज किस डेट पे कितना पेमेंट इशू हो चुका है, ये सारी डिटेल हम इस पोर्टल पे देख सकते हैं और एक्सेल सीट में इसे जनरेट करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। और इसके साथ ही हमारे बुक के प्रमोशन और एड कैंपेन के बारे में भी कई चीज़ें इसमें दी हुई है। इसे हम जैसे जैसे हम इसको यूज़ करेंगे इसको हम समझते जाएंगे। तो दोस्तों ये रही है एक बुक पब्लिश करने की प्रोसेस। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।